स्टूडेंट, तो इस वीडियो में हम लोग समझेंगे कि Gradient Descent क्या होता है। ठीक है, जैसा कि हमने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ रखा है Gradient Descent क्या होता है, लेकिन इसमें Gradient Descent का क्या रोल होता है वो आज हम समझेंगे। ठीक है, तो Gradient Descent होता क्या है? It is the algorithm that you can use to try to minimize any function, not just cost function for linear regression. ठीक है, with the gradient descent algorithm we will keep on changing the parameter W and B a bit every time to try to reduce the cost of J of W and B until hopefully J settled at or near a minimum. अब ये कहना क्या चाह रहा है, अब ये देखते हैं। जैसा कि हमने देखा कि W को जैसे जैसे कम करेंगे, स्मॉल करेंगे, ठीक है, हमारा जो JW मतलब कॉस्ट फंक्शन वो भी क्या होगा, स्मॉल होता जाएगा, मिनिमाइज होता जाएगा। इसको अच्छे वर्ड में कहें तो मिनिमाइज होता जाएगा। ठीक है, ठीक, तो ये होगा कैसे, W कम कैसे होगा या मिनिमाइज कैसे होगा, ये कंसीडर कैसे हम लोग करेंगे, तो इस ग्राफ की मदद से हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है, ये होगा कैसे। ठीक है, मान लीजिए आप यहाँ पे एक हिल है, ठीक है, हिल पे आप खड़े हो, ठीक है, अब आपको नीचे जाना है, ठीक है, डाउन द हिल जाना है, ठीक है, कोई भी एक पाथ लेके, ठीक है, जिससे आप क्या कर सको, सबसे नीचे पहुंच सको, उससे नीचे कोई कुछ ना हो। ठीक है, एक ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, ठीक है। तो अब आप क्या करोगे, 360 डायरेक्शन में रोटेट करोगे और देखोगे कि किस तरफ मुझे एक कदम बढ़ाना चाहिए जिससे मैं नीचे जा सकूं। ठीक है, तो आप या तो यहाँ पहुंचोगे, ठीक है, या तो फिर आप यहाँ जाओगे, ठीक है, या फिर यहाँ भी जा सकते हो, ठीक है, एक और कलर ले लेते हैं, और या तो यहाँ जा सकते हो। ठीक है, अब सपोज मैंने इस डायरेक्शन में पहला पाथ चॉइस किया, ठीक है, तो मैं पहला कदम उठाया, फिर दूसरा उठाया, फिर तीसरा उठाया। एक बार में हमें एक स्टेप ही बढ़ना होगा। ठीक है, ऐसा क्यों कर रहे हैं हम लोग, ये हम लोग आगे जब इंप्लीमेंट करेंगे Gradient Descent को तब हम लोग समझ रहे होंगे। ठीक है, फिर यहाँ पे पहुंचे और लास्ट में हम लोग यहाँ पे पहुंचे। ठीक है, एक पॉइंट ये हो गया जब यहाँ पे हम लोग पहुंचे। तो ये जो सबसे नीचे वाला पॉइंट है जहां पे हम लोग लास्ट में पहुंचते हैं, उसका नाम होता है local minima. क्या होता है? Local minima, जिसमें हम लोग लास्ट में पहुंचते हैं। ठीक है, ये हमारा पहला local minima हो गया। ठीक है, अब अगर मान लो हमने दूसरा पाथ उठाया होता तो हम लोग कुछ इस तरीके से यहाँ पे होते, ठीक, यहाँ होते, यहाँ होते, यहाँ होते और यहाँ होते। ठीक है, अब जब यहाँ पे होते तो ये भी एक क्या है, local minima है, local minima, कौन सा वाला, दूसरा, ठीक है। अब हमने दूसरा तीसरा पाथ लिया होता है, यहाँ पे पहुँचे होते, यहाँ पे आए होते और यहाँ पे आए होते, तो ये क्या हो गया, ये भी हमारा क्या हो गया, local minima, ठीक है, और ये हो गया तीसरा। तो हम लोग का क्या हो रहा है, W की वैल्यू हम लोग क्या कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, कीप ऑन चेंजिंग। क्या लिखा था यहाँ पे, keep on changing the value of W and B, ठीक है। ये B क्या है, इस तरफ है, और W क्या है, इस तरफ रिप्रेजेंट कर रहा है। इससे क्या हो रहा है, देखो जे डब्ल्यू बी नीचे की तरफ घटेगा, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, जे डब्ल्यू बी को किसी भी तरह घटा रहा है, क्योंकि हमें पता है इस ग्राफ से हम क्या जान पाए कि जैसे जैसे हम लोग local minima की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है, जैसे जैसे हम लोग local minima की तरफ बढ़ेंगे हमारा जे डब्ल्यू बी क्या हो जाएगा, मिनिमाइज हो जाएगा। क्या हो जाएगा, मिनिमाइज हो जाएगा, ठीक है। जैसे हम लोग क्या क्या कर रहे हैं, ग्राफ में local minima की तरफ बढ़ रहे हैं, जे डब्ल्यू क्या हो रहा है, मिनिमाइज हो रहा है, क्योंकि जे डब्ल्यू बी इसे रिप्रेजेंट कर रहा है, ये लाइन, ठीक है, और इस लाइन के नीचे हम लोग जा रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे गए, यहाँ पे गए, यहाँ पे गए, ऊपर से हम लोग नीचे आ रहे हैं, ठीक है। तो क्या हो रहा है, जे डब्ल्यू बी मिनिमाइज हो रहा है। तो अब समझ आ रहा है कि local minima का हम लोग यूज क्यों कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद एक टर्म और आता है जिसको हम लोग कहते हैं ग्लोबल minima, global minima, ठीक है। ग्लोबल minima किसे कहते हैं? ग्लोबल minima वो मिनिमा होता है, इन local minima में से ही एक वो मिनिमा होता है जो सबसे ज्यादा डेप्थ प्रोवाइड करता है। मींस जे डब्ल्यू बी जो सबसे लोएस्ट जिस वैल्यू के लिए होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, the J W B where lowest, ठीक है, लोएस्ट, जहां पे जे डब्ल्यू बी लोएस्ट होता है। मींस अगर ये हमें माइनस फाइव दे रहा है, ये हमें माइनस फोर दे रहा है, ये हमें माइनस टू दे रहा है, तो ग्लोबल minima क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, क्योंकि ये सबसे नीचे तक जा रहा है, ठीक है। और अगर ये माइनस फोर दे रहा है तो ये उससे थोड़ा ऊपर रह गया, ये माइनस टू उससे ऊपर रह गया, तो सबसे ज्यादा कौन सा local minima नीचे तक जा रहा है, माइनस फाइव वाला, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ग्लोबल minima, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग ग्लोबल minima और local minima को कैटेगराइज करते हैं और जानते हैं कि जे डब्ल्यू बी किस डायरेक्शन में लोएस्ट होगा, ठीक है। आगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सीख रहे होंगे कि Gradient Descent को हम लोग इंप्लीमेंट क्या कैसे करते हैं और इसमें लर्निंग रेट का, लर्निंग रेट का क्या इंपॉर्टेंस होता है, ठीक है। तो ये हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सीख रहे होंगे कि how we can implement gradient descent in the linear regression और एनी सिंपल मॉडल। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।